हेलो दोस्तों हिंदी मिरर पर फ्रिसे आपका स्वागत है कैसे हैं आप सब दोस्तों आज की वीडियो का जो विशे है वह है साहित्य शास्त्र आप लोगों को पता होगा कि जो हमारा साहित्य जो शास्त्र है कावे शास्त्र वह दो भागों में विभक्त है भारत्य कावे शा ये दो भागों में भी भकते हैं खंड दो खंड बन ठीक है लेकिन आप जो हम प्रश्न लेकर आये हैं आपके लिए वह हमने सब लिये हैं भारतिय कावे सिध्धान से जिसमें आप अलंगकार ध्वानी और चित्य इन सब के बारे में प्रश्न को पढ़ेंगे इरिती वक्रोक सब्वें प्रश्न उठाए हैं और आपके ये प्रश्न जो होने वाले हैं 120 काहिशा बहुतिक प्रश्न घेंट रहा हैं ॅदॉसे आपके ओर दियो सब लिए व較 ран Ooh हम कल देंगे आपगे वह भी सिलीने रहेंगे तो आपको वीडियो अगर पसंद आती है तो जादर से जादर लाइक एंड शेयर कीजिए जो दोस्ता चैनल पर नहीं है वो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिसे नए वीडियो के उनको स्टूडेंट बोल रहे थे कि मैंडम सीधा सीधा उत्तर हो जाता है तो हम लोग नहीं कर पाते हैं तो आपको थोड़ा टाइम मिलेगा सोचने का कि आप प्रशन को सोच लीजिए कौन सा उत्तर बैठेगा तो कावे परकाश के रचेता कौन है देख लीजिए इनमें चारों म द्धौनिवादी के अचारे कौन है तो दूसरे अगलेक्व प्राशने के चलते हैं शेमें पता कर लिया होगा कि दिया है तो पाचवे का आपका उतर हो जाएगा सी भरत मुनी जी ने रहसुत्र दिया है चले अगले प्रशनी पे चलते हैं साइत्य धर्पन के रचियता आचारे हैं साइत्य धर्पन जो है उसके रचियता कौन है तो इसमें बताना है तो शिक्सकाप काउजय अगर डी आचारे विशुनाज जी जो है साइत्य धर्पन के रचनाकार है अगला प्रशन है नाटे शास्त्र किस आचारे की रचना है तो जो नाटे शास्त्र रचना हैं, तो सभी ने लगा लिया होगा अपना उत्तर, इसके हैं भरत मुनी जी, चले अगले प्रशन पे चलते हैं, चंद्रा लोग की साचारे की कृती है, चंद्रा लोग के बारे में बताना है किसकी कृती है, तो सभी का उत्तर मुझे लगता है सही जाएगा चंद्ध जैदेव चंद्रा लोग जैए है जैदीव जी की खृति है चले परिभाशन पर चलते हैं शब्दार तो सही तो कावे की परिभाशा किस ने दी है बहुत अच्छे ये प्रशन है इसको जरूर नो डाउन करें वैरिंपोर्टेंट परशन है ये पंग्ति जरूर आती है ठीक है तो ये पंग्ति किसकी है या फिर या परिभाशा किसकी है ये पंग्ति के रूपे भी आ जाते है परिभाशा की रूप में यह किसने कहा है इस तरह से भी आ जाता है परिभाशा तो यह है यह तो नाइन काप का उत्तर हो जाएगा सी भामा जी ने कहा आचारे की कृति है काव्या लंकार के अचारे है इनमें से कौन रसवादी आचारे कौन से है इसे बताना है तो बारवे का उत्तर हो जाएगे भरतमुनी जी रसवादी आचारे हैं जहाँ पर भी रस आजाय समझो भरतमुनी जी है चलिए अगला प्रशन पर चलते हैं इनमें रस निश्पत्ती का व्याख्याता आचारे कौन नहीं है जिसने रस निश्पत्ती की व्याख्या नहीं की है वह इनमें से कौन सा आचारे नहीं है इन चारों में से बताना है तो त अगला प्रशन है अलंकार संपरदाय का प्रवर्तक किसे माना जाता है तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा भी भामय जी को अलंकार संपरदाय का प्रवर्तक माना जाता है अगला प्रशन है शरीरे तावा इद्रिस्टाय दार्था व्याई बच्छिना पदावली कावय की प परिभाशा दी है ठीक है चलिए प्रशन परे चलते हैं तद दोशों शब्दार्थ तो सगोना बनहों लंकरती पुनेक भापी कावे की परिभाशे की साचारे निदी है तो आपका उत्तर लापने लगा लिए होगा कौन सा उतर है तो इसमें आपका उत्तर हो जाएगा तो किसी कि तुक्के भी बिल्कुर सही बैठते रों तुक्के लगाते लगाते वह प्रशन ज्यात हो जाते हैं इस्टुडेंट को जरू ठीक है चले प्रशन पर चलते हैं तो अठारा का अचारे के द्वारा कहा गया है तो आपका 19 का हो जाएगा ममट की जिये दोऔरा ठीक है जो ममट है उनके दोऔरा रिती को क्या कहा गया है रिती को पदे संग्टना इन में से किसने कहा है देखे दो प्रस्जण एक साथ रिती के ओपर बन चुके है तो 20 का आपका उत्तर हो जाएगा आनंद वर्धन के द्वारा पध संगन्तना कहा गया किसको रिती को और वेसी आपको में आत्मा माना तो यह बहुत इंपोटनत इसको यह को बाउन करें वैसे तो मैंने आपको स्वरु में कहा था कि जितने भी मैंने प्रस्ण लिए वह प्रशन को हटाई देती हूं जो इंप्रेटंट हो तो उन्हीं आप के लिए कर आती हूं चलिए अगला प्रशन क्योंकि हमें यहां टाइम पास नहीं करना कि एक गंटे की विडियो बना दी दो गंटे की बना दी और मैंने आपको है डालती भी ओपने कंटेंट में की अक्सक्राइं जो आपके प्रश्ण है सारे जो है एक्सपेक्टिड प्रश्ण है तो मुझे रताई कि इन में से आएंगे जरूर चलिए अगला प्रश्ण है विशिस्ट पद रचना रिती कि साचारे का कथन है तो 22 का उत्तर हो जाएगा दी वामन जी का है ठीक है विशिस्ट पद रचना रिती ठीक है चलिए अगला प्रश्ण है शैशाव सर्वत्र है वक्रोक्ति यह कि साचारे का कथन है तो बताना है इसमें तो 23 का आपका उत्तर हो जाएगा ए रिती दंड स्वरी 24 का हमने लगा दिया है 23 का हो जाएगा भा 24 का हमने ब्रेश्ण पर चलते हैं आचारे जैदेव कि सब्रताय के समर्थक आचारे हैं तो 25 का अवतर हो जाएगा दी अलंकार के समर्थक थे वह ठेक है कौन आचार्य जैदे उचली अगले प्रश्ण पर कावश से आत्मा कावश से आत्मा कावश से आत्मा धौनी रिती की साचार्य का कथन है तो जहां पर धौनी है तो सीधे सीधे आप कुछ नहीं सोचेंगे आनंद वर्धन जी को आप टिक कर देंगे तो यह उनके द्वारा क तो बताइए यह भी बहुत इंपोर्टेंट है आपका जैसे उपर मैंने बताया था जगनाजी का तो यहां भी बहुत इंपोर्टेंट है यह तो 27 का हो जाएगा आचार्य विश्वनात और पंडित जगनाजी को आप जरू देख लेना इनके जो कथने दोनों बहुत ज्याद आते हैं यह मौसली रिपीट होते ही होते हैं रामनियार था परतिपाद के हैं शब्द काव्य में यह कथन किसका है तो आपका यह उत्तर हो जाएगा डी पंडित जगनाजी यह पन आचारे विश्वनाजी पंडित जगनाजी दोनों के कथन आप जरूर देखना फिर अगल होती प्रमुक यह प्रसिध्य करती है ठीक है इनमें से कौन सा तर्ट्व काव्य करती ही तु नहीं है आपको पता है काव्य से होते हैं यह हमने बताना में तो 30 का इनankar मlike सथिल्शवने इसरा सुने और कौन-कौन में यह उन्हां से कभी है यह आप बताएंगे कमेंट बॉ मुख्य या मूल तो 31 काप का उजाएगा भी अभ्यास किसके अनुसार दंडी जी के अनुसार सभी ने कावे हे तू अलग-अलग माने हैं तो ये दंडी जी के अनुसार सबसे मूल जो है कावे हे तू अभ्यास है ठीक है अब प्रतिभा को शक्ति कहा है किसने कहा है तो 32 काप कर जाए गए भी ममट ने ठीक है शक्ति को इन्होंने माना है प्रतिभा को ठीक है वह कौन सा कावे ही तो जिसके अवाँ में कावे रचना संभव नहीं है तो आपका यह उत्तर हो जाएगा ए प्रतिभा के विना आप जो है कावे की रचना नहीं कर सकते हैं और प्रतिभा को क जाएगा, tails इसमें आपका पता चल गहा के सकल मौली बूत question B सबस्क्राइट सब्सक्राइब अर्डिक होसा निश्पत्ती की व्याक्या बुक्ती के रूप में किस ने की रश उत्र में निश्पत्ति की व्याख्या भुक्ति के रूप में अभी हम उपर पढ़ कर आ रहे थे कि रश निश्पत्ति की व्याख्या था कौन कौन है उसमें आपको हमने तीन के नाम बताए थे ठीक है तो यहां पर यह पूछ रहा है कि रश उत्र में निश्पत्ति की व्याक्या में भुक्ति के रूप में ठीक है यह बताना है आप थर्टी सिक्स का आपका उत्तर हो जाएगा भी भट नायक ने भुक्ति के रूप में की दोस्तों यह प्रशन थोड़ा हमें टीपिकल लगते हैं अगर आप इनको ध्यान से बिल्कुल जैसे हम कोई क्या कहते है कि व्याक्ण के उसके मैट के कोश्चन को बड़ ध्यान से समझते हैं तो इस तरक कोई फार्मूला इनका होता है तो वह आप ध्यान से अगर सुनोंगे वहाँ पर देखो कडियां जोड़िए इन प्रशनों में जब तक आप इनको जोड़के नहीं प्रशनों को तब तक आ लगा लगा अगर इनको याद करते हैं तो नहीं हो पाएगा अब सिर्फ बटनायक जी हैं अभी व्याक्याताकार भी है साथ में इनका क्या पढ़ लिया है कि जो है इन्होंने कहां गया यह प्रशनों कि यहां पर है यह रहा कि रसुत्र में निश्पत्ति की व्याक्या कुल ग तो किसने किया था तो 37 उनका हो जाएगा साधार ऑर किस ने किया यह quicker पता है तो बतायीये वाष्म दूब्य लोग के रशयता का ओस्तर हो जाएगा ए आनंद वर्धन और दूबारा आचुका है दूध रही लोग है लोचन बॉसका अब वाष्म यह रहा कावे की सत्ता शब्द में मानने वाले कौन आचारे हैं ? ऑभी हमने उपर पढ़ा था इसके भुती के बारे में , अब हम पढ़ रहे हैं उत्कति के बारे में,- जोड लीजिए आपके लिए फायदा होगा और आपको अच्छे से याद भी रहेगा दश रूपक के रजयता कौन है तो 44 का आपका उत्तर हो जाएगा धनज है ठीक है याद कर लेना बहुत इंपोर्टन प्रशने है महाकावे के लक्षनों पर किस आचारे ने विस्तार से विचार किया है त आपका ये उत्तर हमने बताई दिया है अगला वर्त देख लिए महाकावे में कम कितने सर्ग होने चाहेए तो कितने सर्ग रहे चाहें आप बताइये ईसलीजिए आठोन चाहिए है उत्तर सही दाजी ने लोकमंगल को कावे प्रोजन मानने वाले कभी हैं तो यहां भी आपका उत्तर तुलसी दाजी हो जाएंगे व्यक्ति वीवेट की रचना किस ने की है लगा लीजिए उत्तर किसका कौन है तो अगर आपका सही गया है तो आपका बिल्कुल सही है उत्तर भी महीम किस लक्षन गरंद की रचना की है अभी आपको समझाया ता आनद वर्धन जी के बारे में तो पचास का उत्तर हो जाएगा दुवन्या लोग यह मूपर रचना पढ़कर आ रहें तो सही जाने चाहिए आपके उत्तर इनमें से किसी रिती संप्रदाय का प्रवर्तक माना ग 52 का हो जाएगा भामजी का कथन है यह वेरी इंपोर्टेंट है नो डाउं जरो करें अगरा प्रशन आ जाता है मिलान का तब हम यहां पर मिलान करना है इधर संप्रदाय करता के नाम है ठीक है तो बताईए कौन-कौन है रिती संप्रदाय हम अभी पढ़ चुके हैं धोनी अलंका रश सबके वारे में हम पढ़ चुके हैं तो मैच कर लीजिए इसको तो 53 का मैचिंग कौन सा होगा बताईए सीधा सीधा आपको पता चल रहा होगा कौन सा है 53 तरीका उत्तर कौन सा जाने वाला है मैंने का ता रश वारतमुनी और वन कहीं नहीं है कहा पर है वन ए म परमपरा परमपरा कैसी है तो बताना है तो परमपरा कैसी होती है है रच्छ निश्पति के संबन में साधारी करन की इस्थापना से ने की है तो यह तो भी हमने पढ़ा था तो आपका उत्र सही जाएगा बहत नायक जीने की इन में में से व्यूत्त्ति नामक कावे हेत्व का क्या और है कावे हेतु मैंने आपको बताई थे रहें आमने उपर पड़े थें उसके बाद कावे हितु से संबंदित कावे प्रश्ण आ चुके हैं तो इसमें पूछ रहे हैं कि इन में से व्यूत्पत्ति नामक कावे हितु का अर्थ पूछा है तो 57 का अपका उत्तर हो जाएगा डी इन में से सभी यानिके निपूंता भी शास्त्र ग्यान भी और पांडित्य भी अचारे शंग कुक ने बहुत इंपोर्टेंट इसको जरूर नो डंग करें मदूमती भूमी का उले कि साधारी करण की व्याख्या करते समय किया तो कितना अच्छा प्रशन हैं इसको ध्यान से पढ़ें आप 59 का उतर हो जाएगा भी शामसंदर दाजी ने शामसंदर दाज आश्रे के साथ नाटे शास्त्र को क्या संग्या दी गई है नाटे शास्त्र को बताना है कौन सी संग्या दी गई है तो इसका उतर हो जाएगा पंचम वेद और नाटे शास्त्र का किस संबंध है यह आपको पता होना चाहिए रस का आर्थ क्या है तो आपका इसका उतर हो बी कावे आनंद ठीक है रस जो रस क्या होता है जब हमें कावे में क्या आता है आनंद आने लगता है तो वह क्या होता है रस रूप में क्या परिणित होता है रस रूप में परिणित बताना है क्या होता है तो 63 का आपका हो जाएगा इस्थाई भाव परिणत होता है चलिए संख्या कितनी है यह आपको समझा रखा है यह संख्या बताई गई है आपको तो यह नो ठीक है संख्या संदर्य मेलंकार किस कभी का कथन है तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा वामन जी ठीक है अचारे कुंतक ने रिती का क्या नाम दिया है रिती का संबंद तक आपको पता है लेकिन अचारे कुंतक ने इसे क्या नाम दिया है तो 66 का अपका उत्तर हो जाएगा ए ओज्गूर्ण होता है किया कहा है। वृती Margaret चलते हैं अगा प्रश्न रहे अचार आननद वर्धन ने कितने भीथ किये हैंぎ बताने हैं कि उप्तानादा क्विध किये हैं गर यह तीनायन पाउतर होbnत जयाएन तीन भेत किया है दोनी की शब्द शक्ति पर आधरित है तो 70 काप का उतर हो जाएगा सी व्यंजना पर आधरित है चलिए अगला प्रेशन देख लीजिए निमले लिकित में सुमेलित करना है इधर जो है आपके वाद है वक्तिवार उपार नित्वाद यहां पर और यहां पर इधर स्थाई भाव हैं तो बताने हैं तो आपको सिध्र सिधा इसका अंशरी बताते हैं 72 विग होगा जये तीन ठीक है धो चार एक तीन मेच कर देटेशरंगार का क्या होता है रती वी रस का क्या होगा अशोग और विवाट का क्या होगा जोग जो फोंगा ने पर चलते ह है ठीक है व्यक्ति विवेक के रचयता यह भी हम करके आचुके हैं आपका यह सही जाएगा देख लिए लगाईए कभी की अनुभूती का साधारी करन होता है यह कथन किसका है तो 76 का उत्तर हो जाएगा सी डॉक्टर नगेंद्र साहित्य लोचन के रचयता बताने हैं तो आपका इसका उत्तर हो जाएगा शाम सुंदर्दाजी मेरे का शाम सुंदर्दाजी को अच्छे से पढ़ना इनसे संबंदी बहुत जादे प्रशने पूछे जाते हैं बाट्य कावे शास्त्री की भूमी का गरंद के लेकर के बहुत दोक्टर रामिला शर्मा किस वर्चे आलोचक तो आपका इसको अतर सबी को पता है कि तो इसमें हैं स्याध्धाम्ति का लुक्ते में बहुत खास प्रशिणी हैं इसको नोड़ाउंट जरूर करें तो 82 का आपका उत्तर हो जाएगा सी नंदुलारे बाजपे जी सोस्ठावादी समिक्षक है रदे की सी मुक्ती साधना के लिए मनुष्य की वाणि जो शब्द जो शब्द करती आई है उसे कभी तक आते हैं यह परिभाशा किसकी है तो इसमें परिभाशा बताना है तो 83 का आपका उत्तर हो जाएगा डी रामचंदर शुक्र जी की चलिए अगले प्रशने पे चलते हैं हिंदी साइट के बीश्वी सती नामक समिक्षा कृती के रचयता है बहुत इंपोर्टेंट प्रशन है जरूर नो डांग करना यह वाली जो है समिक्षा पूछी जरूर जाती है तो 84 का आपका उत्तर हो जाएगा सी नंदुलारे बाच पे यह भी उनिकी है इनमें सी कौन सी तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रस्मिमानसा उनकी नहीं है निराला की साथ्य साधना भाष्या और समा भारतिय संदर शास्तर और तुलजिदाज यह तीनों उनकी रचना है रस्मिमानसा किसकी है पता हो सबको है ना अगर नहीं पता तो बता देते हैं राम चंद करा रहे हो है यह मिट इस्थाइभाव है यह किसगा आप को घेइब उबरबताया दा कौन से व्हींगे ऐस unos साइब करू करते हैं क्रोध़ क्या है संचारी वह है निंद अलूब वी बहुत अच्छा प्रश्ण भ Lay room कर ले अभीव्यक्ति वाद के प्रतीती पली आचाएह जोने से लगाया होगा अभी में हम का और मैं से मैच करता है यह अच्छा तक अच्छा करन मानते हैं बहुत अच्छा प्रश्न है यह वाला भी तो 89 में जो रामचंद्र शुक्र जी मानते हैं साधारी करन वह आपका उत्तर हो जाएगा भी आलंबन धर्म का ठीक है आचारे वामन के बारे में पूछा है और यह हम कर चुके हैं तो बताया था रिती जहां पर रिती मानी गई गई है तक प्रकार का अलंगार है यह तो बहुत इजी प्रशन है सभी को पता होगा यह जो हे सब्दा अलंकार है डिया साध रश्ये पर आधारी तो आधारी तो आपका इसका उतर होending गाड़ी इन में से सभी यह सभी सभी साध्रश्य पर आधारित हैं क्यों है साध्रश्य पर अगर पता है तो बताएं बोक्स में कोवला या नंद के रच्यता है कौन है तो 95 का हुजएगा भी अपैया दिक्षित वेरी इसका होता है पुर्वा पर संबंद से रहित सहीत नी पूछा रहित कावे होता है तो 98 का उतर हो जाएगा पुर्वा होता है युक्त से नाइटी नाइनको कहलता है नाइंटी में से सब्दी युक्त होते हैं और वहां पर हमने क्या पूछा था रहित युक्त है प्रभंध कावे खंड कावे लेकिन जो नहीं होता व्य क्या कहलाता है मुक्तक कावे कहलाता है बहुत अच्छे दोनों प्रशन दोनों एक दूसरे से अटैच है एक साथ इनको करेंगे आप हिंदी में सोस्टरवादी समिक्षक है यह हम कर चुके हैं अभी नंदुलारे बाजपेजी है चलेगरा प्रशन कुछ अलग तरीके से उपर आया था लेकिन यहाँ पर दूसरे तरीके से आया है तो 111 का आपका उतर हो जाएगा डी संधे परिने वर्तिये वहाँ पर दूसरे तरीके से पूछागा यहां दूसरे तरीके से पूछागा देखना मैंने काता ना कि प्रशनों की चैंसी बना किस ने दिया यह भी हम पढ़ चुके हैं बताइए किस ने दिया है आप कई उपर कर चुके हो प्रशन तो एक सो तोरा का आपका विश्वनाज जी मम्मट ने रिती को क्या का है यह भी हम समझ कर आये हैं उपर तो आपका इसका उत्तर हो जाएगा वृति देखना प्रशन से भेद माने हैं या माने हैं उन्होंने तो एक सो सोला का उत्तर हो जाएगा गठी यह सभी दोनी इरस्तों और दोनी प्रशन और करना है इस चल्थाव और चलते हैं इन पंक्तियों को मिलाना है सुची सुची तूसे सुची बन सुची दो तो 118 का सीधा उतर देखते हैं उतर है इसका 3 4 1 2 ठीक है 3 4 1 2 तो धरती में क्या आएगा संचारी भाव रोमांच क्या है सात्विक भाव नाइका क्या है आलम्बन यह मैं भी शकुंतला के बारे में उपर पड़ाता आलम्बन रिती वक्रोकती किसे संबन्तिते रस्द्वनी रिती वक्रोक्ति इसका सीधा आनसर बताते हैं 122 प्रूक्ती सीधा है तक मैच कर लीजिए रिखें एपंक्ती भी हम कर कर आचुके हैं वुबर जेशाय सुरत्रे वक्रोकती रिवाग यत्य कत्थन किसका है किसका था पताई जल्दी से किसका सही जाएगा यहां पर उत्तर है दंडी जी का ठीक है कौन सा चारे अलंकरवादी नहीं है बाकी तीन है और एक नहीं है अलंकरवादी तो आपका इसका उत्तर हो जाएगा डी मम्मट जी वह अलंकरवादी नहीं है यह क्या है तो आपका इसका उत्तर जाएगा अलंकार कावय का अनिवारे तात्तु नहीं है अलंकरती पुने कवापी का तात्त परेया हो चुका है यहां पर मिलान करना है तो इधर जो है सिध्धान ते प्रवर्टक हैं तो 126 का उत्तर क्या होगा जल्दी से बताईए एह हो जाएगा चार एक दो तीन ऑचित्य किसका है शैमेंद्र का गुण किसका है वामन द्वानी किसे आननवर्दन रसकिसका अबरतमुनी बहुत आसान था प्रग्या नवन अवमनेश भाशालिनी प्रतिभा सत्मताहा या कथन किसका है तो 128 का उत्तर हो जाएगा आचारे बढ़ती थिका प्रतिभा को कावय का प्रधान हेतू माना है यह हम पढ़कर आएं लेकिन दोसे तरह किसा आपके प्रतिभा सामने आई थी तो 120 कावका उत्तर हो जाएगा बी धंडी जी ने प्रतिवा को शक्ति नाम दिया है यह भी पड़ा है लेकिन वहीं प्रशन दुबारे से बदल कर दे दिया गया है तो 130 काप का उतर हो जाएगा दी इश्वर वंदला ठीक है विद्पति का टात्पर रही है क्या है 132 का उतर हो जाएगा डी यह सभी इशास ज्यान यह भी हम पड़ चुके हैं विद्पव निपन्ड़ता कहा है 133 का मममट ने पंडी जगनाद के क्या नाम है तो बहुत अच्छा प्रशन है तो इसका आपको त्रजगार रसिगंगा धर यह हम उपर कड़ चुके हैं लेकिन वहां पर रसिगंगा धर यहां पर ते यह पर पंड़ जगनाद जी ऊपर आ गई यह अर्जगंगा धर उनके रचना नीचे आ मैचिंग आप आराम से कर सकते हो तो आपका इसका उत्तर है सी को आप मैच कर लेना सी आपका उत्तर है टिक कर देते हैं इसको चले अगला प्रशन समर्थक आलोचक कौन है यानि कि समर्थन में आलोचना की है तो की है नंदुलारे बाच पे इसके प्रमुक समर्थक आलोचक रहे हैं काव्य गुणों की संख्या मानी गई है सब्सक्राइब कर देखिए यह परिभाषा पड़ी आपने की किस ने दी है लेकिन यहां पर प्रशन क्या पूछ रहा है कि किस काव्य गरंथ में हैं तो 142 का जाएगा बी काव्य अलंकार सुत्र वृति में ओजगुन का संबंद है पढ़कर रहा है वीरस से वहां पर यहां पर पूछा गया था कि जो आपका जो जो संबंद है यहां पर उजगुन है यहां पर उपर श real निचे आ गया इन इसे ही तो प्रशन घूमते हैं लेकिन हम घब आ जाते हैं कि हमने तो ऐसे पढ़ा तो यह ऐसे आ गया इन में से रश्चुत्र का व्याख्याता अचार्या को नहीं है वहां पर दूसरे नाम ते यहां पर दूसरा गए तो 44 का आपका उत्तर हो जाए का ठीक है भी बटायक जी पर दूसरे तरीके से प्रशन को पढ़ा था तो इसका आपका उत्तर क्या हो जाएगा सी पामन जी है पद्मा भरण के रचेता अलग प्रशन है बताईए कौन है पद्मा भरण के रचेता तो पद्माकर जी है बहुत प्रमुख क्याने चाहिए बहुत अच्छी रचना है हिंदी का अलंकार वादिया चार्या है तो आपका इसका उत्तर हो जाएगा ए केशव जी है कभी प्रिया की रचना की है किसने की है कभ पर आधारित हैं बहुत अच्छा प्रशन 155 का उत्तर हो जाएका बताई कि जल्दी से आपका अगर सही जा रहा है तो आपका सही जा रहा है चंद्रा लोग ठीक है यह पंग्ती है इसको आप देख लेना में इसका सीधा आपको उत्तरी बता देती हूं 156 का आपका उत्तर व कृड पन्ती है कि चाहिंती है ने का संबंद है किससे मध्य चयकर पताना है सी काङे में आपका इसका उत रहाए overlapping मार्ड़ का हो जाए इसका याम चंद्र श्द्री का बहुत अच्य प्रशने ओपनागरी का व्रिती का सम्वंद किस रिती से संबंद किष्ट कत्र रजयर अंध। कहलाती है बहुत अच्छा प्रशन है समझे ध्यान से इसको तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ए पांचाली चलिए अगरा प्रशन देख लीजिए सात्विक अनूभाव की संख्या है सात्विक अनूभाव कों कौन से होता है पता तो इसमें सात्विवाव कौन सा नहीं है उसके बारे में बताना है तो आपका इसका उत्तर हो जाएगा भी विड्रा व्यवर्णी है कम पो रोमांज यह सात्विवाव है तीन तो आपको पता चल गए बाकी छे आपको देखने है आचार्य वामन का समय है कौन सा समय है तो अलंकारों का विशद विवेचन है तो इसमें जो है आपका उत्तर चला जाएगा 11 ठीक है चलिए पर चलते हैं कभी की असाधरन मेधा ही प्रतिवा है यह कथन किसने दिया है तो आपका इसका उत्तर हो जाएगा डॉक्टर नगेंद्र जी ने कारियत्री प्रतिवा का संब सब्सक्राइब करें कि प्रतिवा होती है किसमें तो आपका इसका उत्तर हो जाएगा इश्वर प्रदत होती है यह हम उपर भी पढ़कर आचुके हैं चलिए प्रशन आचारे ममत नहीं विद्पत्ति को क्या नाम दिया है तो यह बढ़ा है हमने तो यह पढ़ाता निपु दंडी किस वर्क के आचारे हैं यह भी आपने पढ़ा था तो आपका उत्तर यह बिल्कुछ सही जाना चाहिए तो इसका उत्तर है अलंकार वादी इन सुच्छों का मिलान करना है पंक्ति है कथन है इधर आचारे के नाम है इनके बारे में बताना है किसने क्या कही है तो 176 इसका आपको सीधा उता देते हैं इसका उत्तर है भी 3,1,4,2 इसको मिला लेना आप जैसे कावेशोवा करने धर्मान अलंकार प्रश्यक्षते तो ए में कौन सा है डंडी सौंदरे मैं अलंकार वामन ठीक है इसको मिला लेना आप तो इसमें जो है आपका सीमे चोथा और अ तो इसका सीधा सीधा आपको आंसर बता देते हैं, इसका आंसर आपका है, C, 3, 4, 1, 2, ठीक है, इसको मिलाने ना, ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, चलिए आपके प्रशनी खत्म हो चुके हैं, चलिए हम ये मैचिंग कर लेते हैं, आप थोड़ा सा, 177 का, तुकावया इलंका सुत्रवर्ती का है, तीसरा, यह हमने इसका आपका उत्तर बताया था, 178 का, C, 177 का आपका उत्तर हो जाएगा, C, तो इसमें कावया इलंकार सुत्रवर्ती किसकी है, वामन की, कावया इलंकार सारगरे किसका है, उद्वट का, यहां पर यह मैच होगा, कावया इलंकार किस से आपके यह प्रशन पूरे हो चुके हैं 120-130 आपके प्रशने हैं सो से तो आपके उपर ही है यह प्रशन प्रशन पसंद आए हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक और शेर कीजिए जिससे यह कंटेंट जो बच्चे त्यारी कर रहे हैं आगामी परिक्षाओं के लिए उन भी यह पहुंच सके